तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं और हमारा पहला टॉपिक है चिपको आंदोलन। चिपको आंदोलन की शुरुआत 1972 में चमोली जिले के उत्तराखंड से की गई। यानी ये जो आंदोलन था वो चमोली जिले के उत्तराखंड से स्टार्ट किया गया था 1972 में। अब इस आंदोलन को चलाने का तात्पर्य क्या था? तो पर्यावरण की सुरक्षा के लिए ये आंदोलन चलाया गया था। ऐसा हुआ कि रेणी ग्राम के ढाई हजार पेड़ों की नीलामी कर दी गई थी। तब ठेकेदारों ने कुछ मजदूरों को उन पेड़ों को काटने के लिए भेजा, तो उसी गांव की 27 महिलाएं जाकर उन पेड़ों से चिपक गईं और उनका कहना था कि सबसे पहले आप हमें काटिए, उसके बाद आप पेड़ों को काटेंगे। तो ये सबसे बड़ी बात ये थी इस मुहिम की कि इसमें महिलाओं ने सबसे ज़्यादा बढ़ चढ़ के भाग लिया था और इसका नेतृत्व Sundarlal Bahuguna ने किया था। ऐस इतना ही नहीं, Sundarlal Bahuguna जी को 1980 में अमेरिका ने इस मुहिम चलाने के लिए उनको सम्मानित भी किया था। अगला टॉपिक हमारा है नर्मदा बचाओ आंदोलन। ठीक है, नर्मदा बचाओ आंदोलन, इस इस आंदोलन की शुरुआत 1989 में मध्य प्रदेश के हरसूद से की गई थी और इसमें जो भूमिका रही है बाबा आमटे की रही है और Medha Patekar की रही है। नर्मदा नदी पर सरदार सरोवर बांध परियोजना का उद्घाटन 1961 में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने किया था। ठीक है, चलते हैं अगले टॉपिक पर। कि तो अगला टॉपिक हमारा है वृक्ष मानव। अगर बात आती है वृक्ष मानव की तो विश्वेश्वर दत्त सकलानी को कौन नहीं जानता है। इन्होंने अपने जीवन में 50 लाख पौधे लगाकर वृक्ष मानव की उपाधि हासिल की है। संतानवे वर्षीय विश्वेश्वर दत्त सकलानी ने 50 लाख पौधों को लगाया था, इसलिए इसलिए इनको वृक्ष मानव के नाम से भी जाना जाता है। वृक्ष मानव के नाम से श्रेणी में एक और है जिनका नाम रिचर्ड सेंट वार्नवेकर है। जी हाँ, अगर एग्जाम में इन दोनों में से कोई भी आता है तो उन्हें ट्रिक करके आगे बढ़ना है। ऑफ इंडिया, अगर टाइगर मैन ऑफ इंडिया की बात आती है तो Kailash Mankhal को कौन नहीं जानता है। जी हाँ, भारतीय प्रकृतिवादी और संरक्षणवादी ये Kailash Mankhal दिल्ली के जूलॉजिकल पार्क के निदेशक और राजस्थान के चीफ वन्य जीव वार्डन थे। Kailash Mankhal हैं वह बाघों के संरक्षण के लिए काफ़ी लोकप्रिय हैं। तो अगर बात आती है टाइगर मैन ऑफ इंडिया की तो उसमें Kailash Mankhal सबसे नंबर वन पर है।
भारत में श्वेत क्रांति के जनक किसे माना जाता है? तो भारत में श्वेत क्रांति के जनक डॉक्टर वर्जिन कुरियन को माना जाता है। जी हाँ, भारत में 1917 में श्वेत क्रांति की शुरुआत हुई थी। दुनिया के सबसे बड़े डेयरी विकास कार्यक्रम का नेतृत्व वर्जिन कुरियन ने किया था। इस क्रांति को ऑपरेशन फ्लड के नाम से भी जाना जाता है। जब इन्होंने एक क्रांति शुरुआत की थी और इस क्रांति को ऑपरेशन फ्लड के नाम से भी जाना जाता है। इसमें दूध की कमी झेल रहे देश को दुनिया में सबसे ज़्यादा दुग्ध उत्पाद करने वाला देश बना दिया था और तभी से इन्हें भारत में श्वेत क्रांति के जनक से, जनक के नाम से जाना जाता है। अगला टॉपिक है dolphin man of India. Dolphin man of India की बात आती है तो डॉक्टर रविंद्र कुमार सिन्हा जी आते हैं। बिहार के रहने वाले डॉक्टर रविंद्र कुमार सिन्हा गंगा में डॉल्फिन संरक्षण के लिए लगातार मुहिम चला रहे हैं और इन्हें पद्मश्री पुरस्कार से भी नवाजा जा चुका है। जल पुरुष की बात की जाती है तो उत्तर प्रदेश के डॉक्टर राजेंद्र सिंह जल पुरुष के नाम से काफ़ी मशहूर हैं और वहीं पर पश्चिम विज्ञान के विशेषज्ञ की बात की जाएगी तो डॉक्टर सलीम अली को कौन नहीं जानता है। जी हाँ, पक्षी विज्ञान के विशेषज्ञ की बात की जाएगी तो भारत में डॉक्टर सलीम अली, इनका नाम बड़े ही गर्व के साथ लिया जाता है। पक्षी विज्ञान में इन्हें गुरु समान का दर्जा दिया जा चुका है। तो डॉक्टर सलीम अली पक्षी विज्ञान के विशेषज्ञ हैं। तंत्र भारत में पारिस्थितिकी तंत्र के जनक की बात की जाएगी तो डॉक्टर रामदेव मिश्रा जी आते हैं। डॉक्टर रामदेव मिश्र को भारत में पारिस्थितिकी तंत्र के पिता के रूप में जाना जाता है। उन्होंने उन्होंने 1956 में international society for tropical ecology की स्थापना की थी। तभी से इन्हें भारत में पारिस्थितिकी तंत्र के जनक कहा जाता है। अगला टॉपिक हमारा है विश्व में हरित क्रांति के जनक। विश्व में अगर बात करते हैं हरित क्रांति जनक के लिए तो नॉर्मन बोरलॉग हरित क्रांति के जनक माने जाते हैं। और अगर भारत में बात की जाती है कि भारत में हरित क्रांति के जनक कौन है तो इनके लिए सी सुब्रमण्यम को माना जाता है। अगला टॉपिक हमारा है भारत में हरित क्रांति के जनक। भारत में हरित क्रांति के जनक जनक एम एस स्वामीनाथन जी को माना जाता है, ठीक है। एम एस स्वामीनाथन को भारत में हरित क्रांति का जनक माना जाता है क्योंकि उन्होंने इसकी स्थापना की थी, यानी कि भारत में हरित क्रांति की स्थापना डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन जी ने किया था। हाँ तो फ्रेंड्स, कैसी लगी वीडियो आपको कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।